हाय एवरीवन, मैं हूँ सुप्रिया और इंडियन फ़ूड कल्चर में आपका स्वागत करती हूँ। सामने आपको मटार दिख रहा है। आजकल मार्केट में बहुत सारा हरा अच्छा सा मटर आया है, तो थोड़ा सा छिलने का काम कठिन रहता है। तो ये सीधे तरीके से मतलब एक किलो मटार पाँच मिनट में कैसे जल्दी से छिलेंगे, इसका नया तरीका, नया ट्रिक मैं बता रहे बताने वाली हूँ। तो हम आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे एक किलो मटर लाया है, वो अच्छा सा पहले धो लेना चाहिए। आप बेसिन के नीचे धो लिया तो भी चलेगा। गैस पे पैन रखा है, पैन में मैंने पानी डाला है। पानी को अच्छा सा बॉईल आने के बाद ये जो पूरा मटर है, मैंने दो बार अच्छा सा धोने के बाद मैंने मटर डाला है इसमें। तो उसको ज़्यादा बिल्कुल पकाना नहीं है हमको, ऊपर का जो छिलका है हल्का सा सॉफ्ट होना चाहिए। ओनली मतलब दो या तीन मिनट बहुत होगा। ये पूरा एक किलो मटर मैं इसमें डाल रही हूँ पैन में। तो इससे बहुत आसान तरीके से हम लोग मटर छील सकते हैं। ऊपर ढक्कन रखा है मैंने और तीन मिनट के बाद मैंने ऊपर ढक्कन खोला है। अभी देखो ऊपर का जो छिलका दिख रहा है वो बहुत सॉफ्ट हो गया है। एक बर्तन में मैंने यहाँ पे आइस लिया है और आइस लेने के बाद हम लोग पहले एक बॉटल चिल वाटर डालेंगे। ठंडा पानी ही डालना चाहिए। तो ये जो मटर है फटाफट हम लोग छील सकते हैं। और जो बॉईल किया हुआ मटर है, हल्का सा बॉईल किया है, उस पर मैंने बर्फ़ के पानी में डाला है। तो ये बहुत आसान तरीका है, आप एक बार करके देख लीजिए। और पूरा का पूरा आप लोग बड़ा बर्तन भी ले सकते हैं। तो अभी देखो ठंडे पानी में मैंने डाला है और इतना फटाफट मटर छिलने का नया ट्रिक है। आप पूरा एक किलो मटर पाँच मिनट में फटाफट छील सकते हैं। कभी-कभी पनीर की सब्ज़ी बनानी रहती है, कभी-कभी पुलाव बनाना रहता है। हम बहुत सारी सब्जियों में मटर का यूज़ करते हैं। तो ऐसा अगर तरीका हम लोग करेंगे तो फटाफट मटर छिलके अपना रेडी हो जाएगा। ये हम लोग चार किलो पाँच किलो मटर ला के भी ऐसी प्रोसीजर करेंगे तो हम लोग डीप फ्रीज भी कर सकते हैं। ये मटर पूरा एक साल तक अच्छा सा रहता है। अभी देखो इतना फटाफट फटाफट एक ही हाथ से निकलता है।
ज़्यादा बिल्कुल पकाना नहीं, ओनली ऊपर का जो कवर है वो सॉफ्ट होना चाहिए, हल्का सा सॉफ्ट होना चाहिए। तो देख लीजिए कि फटाफट फटाफट मैंने, नहीं तो अगर ऐसा लाया तो मटर छिलने में बहुत टाइम लगता है। और हम लोग ऐसे स्टोर करके रखते हैं तो फटाफट सब्जी सब्जी में हम लोग मटर यूज़ करेंगे। अभी देखो पूरा का पूरा मटर मैंने पाँच या सात मिनट में ही पूरा रेडी किया है, एक किलो मटर। और ये पूरा मैंने एक किचन टॉवल में डाल रही हूँ क्योंकि उसमें थोड़ा सा पानी गया है। अभी देखो ये जो मटर है मैं अच्छा सा टॉवल पे ये करके पोंछ लूँगी क्योंकि उसमें थोड़ा पानी है। इसमें मैं एक घंटे के लिए फ़ैन के नीचे रखूँगी, ये पूरा सूखना चाहिए। और सूखने के बाद देख लीजिए क्या ऐसा दिखता है वो। देखो ये पूरा एक घंटा मैंने फ़ैन के नीचे रखा तो कितना सूख गया है। और एक एयर टाइट कंटेनर में आप ये मटर भर के फ्रीज़ में स्टोर कर सकते हैं। तो सब्ज़ी बनाने के टाइम पे हम फटाक से निकाल के सब्ज़ी बना सकते हैं। ये बहुत इजी तरीका है, आप एक बार करके देख लीजिए। रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।